हमारे देश में 99 परसेंटेज लोग जो हैं वो ये सोचते हैं कि हम रातों रात कुछ ऐसा हो कि हम करोड़पति बन जाएं। इसी सपने को सच करके जी रहे हैं अजय रावत, जो कि रुद्रप्रयाग जिले के kapaniya गांव के रहने वाले हैं। अजय रावत ने फैंटेसी ऐप dream 11 में टीम बनाकर पूरे 1 करोड़ रुपए अपने नाम किए हैं। अजय रावत हमारे साथ हैं, उनसे जानते हैं कि किस तरीके से उन्होंने स्ट्रेटेजी अपनाई और क्या उनके दिमाग में था। तो अजय, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई हो। अपने बारे में जरा बता दीजिए, क्या आप काम करते हैं?
धन्यवाद। मैं मेरा नाम अजय रावत है और मैं कपड़े का काम करता हूँ मयाली में। पहले मैं बाहर रहता था।
हम्म। आपकी कपड़े की दुकान है मयाली में। अच्छा, आपने dream 11 में 1 करोड़ रुपए जीते हैं। बहुत सारे लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन है कि वाकई में क्या सच होता है या फिर अकाउंट में पैसे आते हैं, तो ट्रांजैक्शन क्या आपका कंप्लीट हो चुका है?
हाँ, हो चुका है। और ये कोई फ्रॉड नहीं है, ये एक सच्चा है।
हाँ,
अगर आपने के वाई सी वगैरह किया है तो कोई फ्रॉड नहीं हो सकता आपके साथ।
फ्रॉड नहीं हो सकता है। मतलब खाते में आपके कितने रुपए आए हैं?
सत्तर लाख।
70 लाख रुपए। तो 30 लाख रुपए इसमें टीडीएस जो कटता है उसको काटने के बाद 70 लाख रुपए आपके अकाउंट में आ चुके हैं। अच्छा, आप ये बताइए कौन से मैच में आपने टीम बनाई थी?
ये था आरसीबी और कोलकाता का।
आरसीबी और कोलकाता का आईपीएल में, क्योंकि आईपीएल इन दिनों चल रहा है और आरसीबी केकेआर के मैच में आपने टीम बनाई थी। क्या कॉम्बिनेशन था, किसको आपने कैप्टन बनाया था, वाइस कैप्टन बनाया था?
हाँ, मेरा कैप्टन था जॉनसन रॉय और वाइस कैप्टन था महिपाल लोमरोर।
महिपाल लोमरोर।
जी।
अच्छा, और बाकी टीम में आपने, क्योंकि उस दिन बड़ा अजीब सा वो मैच हुआ था,
हाँ, वो ऐसा हुआ कि उसमें ज़्यादा लो सिलेक्शन वाले चल गए, जैसे हाई सिलेक्शन डुप्लेसी था, मैक्सवेल था और आपका सिराज था, वो तीनों फ्लॉप हो गए तो वो टीम बन गई।
हम्म, तो आपने उन तीनों को टीम में नहीं लिया था?
नहीं लिया था उनको तीनों को।
नहीं लिया था। ये देखिए, ये स्किल होती है और स्किल कहें या फिर इसको किस्मत भी कह सकते हैं हम कि आपने जिन लोगों, क्योंकि फाफ डुप्लेसिस और सिराज मैक्सवेल जो है अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे आईपीएल में, लेकिन उस मैच में वो नहीं चले और अजय रावत ने उन लोगों को टीम से बाहर किया था।
किसमें भी कह सकते हैं।
नए खिलाड़ी उस दिन जो है काफ़ी अच्छा खेले। कौन कौन अपनी टीम में रखे थे?
आ, सबसे जो नया खिलाड़ी में बोले तो सुयश शर्मा का सबसे बढ़िया पॉइंट सुयश शर्मा का हुआ।
हम्म,
उसके बाद विजय आ, विजय विजय कुमार है, विजय कुमार ने जो है उसने भी अच्छे पॉइंट दिए हैं, तो वहीं से ज़्यादा।
जी जी, हम्म,
और महिपाल लोमरोर ने ज़्यादा पॉइंट दिए।
महिपाल लोमरोर ने उस दिन अच्छा खेला और आपके वाइस कैप्टन थे।
वो
तो टीम का जो स्क्रीनशॉट है वो आप देख भी सकते हैं। अच्छा, आप एक बात ये बताइए कि बहुत सारे लोग dream 11 पर खेल रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड भी इन दिनों बढ़ रहा है, लेकिन इसमें जैसा एड में भी कहा जाता है अपने वित्तीय जोखिम पर खेले, इसमें लत भी लग सकती है, उसको लेकर के क्या कहेंगे आप?
हाँ हाँ, लत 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 तो लगती है। और ये है कि पैसा आदमी इसमें गंवाता भी है।
हम्म
सब हर किसी का लक नहीं लगता इसमें।
हम्म,
कोई तो दो तीन लाख चार लाख भी हार चुका है हम हमारे सामने पे।
हार चुके हैं। हम्म
लेकिन ये है कि इसमें जो है किस्मत, जिसकी किस्मत होगी वही चमकेगा।
हम्म, बिल्कुल। और इस तरह की वीडियो देखने के बाद काफ़ी सारे लोग मोटिवेट भी हो जाते हैं कि हम भी dream 11 पे 8 8 10 10 20 20 टीमें लगाएंगे, लेकिन इसमें रिस्क भी काफ़ी ज़्यादा है और लाखों में एक जीतता है या फिर ये कहें करोड़ों में, क्योंकि करोड़ों लोग उसमें होते हैं, करोड़ों में एक आदमी जीतता है, लेकिन इसमें रिस्क भी काफ़ी ज़्यादा है जैसे बता ही रहे।
रिस्क, बहुत रिस्क है, करोड़ों में।
अच्छा, ये बताइए कि मतलब कितना अभी तक आप इन्वेस्ट कर चुके होंगे dream 11 पर?
हाँ ये साठ सत्तर।
साठ सत्तर हज़ार आपके लग चुके हैं और उसके बाद आपकी किस्मत ये रही कि आपकी वो रिकवरी हो चुकी है, अच्छे तरीके से हो चुकी है।
रिकवरी हाँ हो चुकी है। जी।
अच्छा, तो ये होता है साठ सत्तर हज़ार जो है वो अभी तक इन्वेस्ट कर चुके हैं अजय, और उसकी रिकवरी, उनकी किस्मत अच्छी रही एक साल में।
वो भी सिर्फ़ एक साल में। <laughs> लोग तो दो हज़ार अठारह से खेल रहे हैं।
बताइए।
मैं तो आईपीएल मेरे आईपीएल लास्ट जो पिछला साल आईपीएल का लास्ट था उसमें किया था मैंने ये चालू लास्ट लास्ट में।
अच्छा,
तो किसी ने मुझे सिखाया था मैंने एक दो टीम से चालू किया ना।
हाँ हाँ हाँ। तो पिछले सीज़न में स्टार्ट किया और इस सीज़न में एक करोड़ जीते, लेकिन उसके बीच में साठ से सत्तर हज़ार रुपये आप उसमें इन्वेस्ट भी कर चुके हैं, यानी कि गंवा चुके हैं। तो जाहिर सी बात है कि रिस्क काफ़ी ज़्यादा इसमें है। अच्छा, एक बात अब ये बताइए, क्योंकि आप कपड़े का व्यापार करते हैं, आपकी दुकान है मयाली में, और इसमें सत्तर लाख रुपए जब आपके अकाउंट में आ चुके हैं, तो अब क्या क्या प्लान्स आप बना रहे हैं?
अब देखते हैं अभी सोचा नहीं है कुछ लेकिन ये है कि थोड़ा बहुत बिज़नेस में लगाएँगे पैसा इन्वेस्ट करेंगे कहीं
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, जिससे वो काम आए।
काम आए कुछ।
हम्म, तो चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको आगे के लिए, भविष्य के लिए। तो ये थे अजय रावत, जिन्होंने dream 11 फैंटेसी ऐप पर टीम बना करके एक करोड़ रुपए जीते हैं, जिसमें से सत्तर लाख रुपए उनके अकाउंट में भी आ चुके हैं। लेकिन एक बार फिर से आपसे हम यही अपील करेंगे कि अपने रिस्क पर खेलें। इसमें वित्तीय जोखिम तो है ही, लेकिन लत भी लगती है और काफ़ी ज़्यादा रुपया जो है आपका वेस्ट भी जा सकता है। नमस्कार।